नमस्कार और आप देख रहे हैं Pal Pal. Haryana party Jannayak Janta party JJP को विधानसभा चुनाव से पहले झटका लगा है। जी हां, महावीर फोगाट और उसकी रेसलर बेटी बबीता फोगाट ने JJP का दामन छोड़ आज BJP में शामिल हो गई। वहीं सूत्रों का कहना है कि BJP महावीर या बबीता फोगाट को विधानसभा चुनाव में टिकट दे सकता है। आपको बता दें कि जम्मू कश्मीर की धारा 370 हटने पर बबीता फोगाट ने BJP की तारीफ की थी। उन्होंने कहा था कि मेरे मन में जरा सा भी कंफ्यूजन नहीं था कि अनुच्छेद 370 हटना चाहिए या नहीं। 370 से कश्मीर का भला हुआ है। आप देख रहे हैं Pal Pal की ये विशेष रिपोर्ट।
किरण जी आओ, आइए साहब।
सभी मीडिया के साथियों का स्वागत है और आज बहुत महत्वपूर्ण ज्वाइनिंग होने जा रही है। मित्रों, आप सभी देख रहे हैं कि इस केंद्रीय कार्यालय में लगातार पार्टी में ज्वाइन करने वालों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है और जिस तरह से यहाँ लगातार पार्टी में लोग शामिल हो रहे हैं, इसी प्रकार से प्रदेशों की राजधानी में, इसी प्रकार से जिलों में भी, और मैं ये कहूँ कि हर पोलिंग बूथ पर भी जो समाज के प्रमुख लोग हैं वह सब भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो रहे हैं। आज हम लोगों के लिए बड़ा महत्वपूर्ण पल है कि महावीर फोगाट जी, जो द्रोणाचार्य अवार्ड जिनको मिला है, और आप सभी लोगों ने दंगल फिल्म देखी होगी जो महावीर फोगाट जी और फोगाट परिवार पर बनी है, आज भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ले रहे हैं। हम उनका भारतीय जनता पार्टी में स्वागत करते हैं। बबीता फोगाट जी जो उनकी पुत्री हैं, वह भी भारतीय जनता पार्टी में आज शामिल हो रही हैं। बबीता जी अर्जुन अवार्डी हैं। तीन बार जो कॉमनवेल्थ में इनको मेडल मिला है, एक बार गोल्ड मेडल, दो बार सिल्वर मेडल मिला है, वर्ल्ड कप की मेडलिस्ट रही हैं, ओलंपियन हैं और बहुत सारे इस तरह के पुरस्कार अवार्ड उनके नाम पर हैं। महावीर फोगाट जी को आप सब ने दंगल फिल्म में भी देखा होगा, उनके चरित्र पे जो बनी थी। चार उनकी पुत्रियां हैं, चारों पुत्रियां आज रेसलिंग में नाम पूरे दुनिया में उन्होंने कमाया है और दो भतीजियां, छह बेटियों को किस प्रकार से उन्होंने समाज में दबाव के बावजूद और अपने रेसलिंग में ट्रेन किया और उन्होंने पूरे देश का नाम आज ऊंचा किया है। हम उनका स्वागत करते हैं दोनों लोगों का पार्टी में। हमारे मध्य हमारे खेल मंत्री श्री किरेन रिजिजू जी हैं ज्वाइनिंग कराने के लिए। भारतीय जनता पार्टी के हमारे राष्ट्रीय महासचिव अनिल जैन जी हैं, हमारे haryana प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष सुभाष बराला जी हैं। हम उनका स्वागत करते हैं। मैं सबसे पहले किरेन रिजिजू जी से आग्रह करूंगा कि श्री महावीर फोगाट जी को भारतीय जनता पार्टी में ज्वाइन कराएं, सदस्यता की स्लिप दें और पटका पहनाएं। मेरा डॉक्टर अनिल जैन जी से आग्रह है कि बबीता फोगाट जी को भी पार्टी की सदस्यता की स्लिप दें। आप
ये पर्ची बहुत बहुत अच्छा हो गया।
ऐसा फोटो आप करें। मेरा किरेन रिजिजू जी से आग्रह है कि इस अवसर पर मीडिया को संबोधित करें।
अनिल जैन जी और बलोनी जी, बराला जी और हम लोग का तरफ से खुशी इजहार करना चाहता हूं भारतीय जनता पार्टी परिवार की ओर से। देखिए, महावीर जी तो एक मिसाल है हमारे समाज के लिए और किसी भी देश के लिए ये मिसाल होना ही चाहिए। जिस परिस्थिति में उन्होंने चैंपियंस पैदा किए हैं, छोटे से गांव से, haryana से आकर के अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत के लिए इतना एक नाम, शोहरत दिलाना, ये देश के लिए बहुत बड़ी बात है। इसलिए मैं सबसे पहले महावीर फोगाट जी को भारतीय जनता पार्टी की ओर से, खेल मंत्रालय, भारत सरकार की ओर से मैं सबसे पहले अभिनंदन करना चाहता हूं। आपने देश के लिए बहुत बड़ा योगदान दिया है और क्योंकि मैं भारतीय जनता पार्टी का सदस्य हूं, उस नाते भी आज भारतीय जनता पार्टी के परिवार में जो आपका मेंबरशिप के माध्यम से फॉर्मली ज्वाइन करने का जो कार्यक्रम हुआ है, इसके माध्यम से भी मैं आपको BJP के परिवार में स्वागत करता हूं। और बबीता युवा है और आपका ब्रीफ हिस्ट्री तो आपने सबने सुन ही लिया और आपने पढ़ भी लिया है और सबने देखा है। 2010 कॉमनवेल्थ, 2014, 2018, फिर एशियन गेम्स और जितने भी विश्व भर में जो प्रतियोगिता होता है, चैंपियनशिप होता है, उसमें भारत का कितना नाम उन्होंने कमाए हैं, हमारे तिरंगा झंडा को लहराए हैं। तो इस नाते मैं मानता हूं कि बबीता पूरा भारत के युवा पीढ़ी के लिए एक प्रेरणा देने वाले एक खिलाड़ी रही हैं और अभी भी बहुत एक्टिव हैं और पार्टी में आकर के भी खेल सकते हैं। जैसे Mary com MP बने हैं, खेलती हैं, और कुछ लोग खेल छोड़ने के बाद भी खेल में जुड़े रहते हैं, कोचिंग के रूप में, प्रेरणा के रूप में, अन्य कार्यक्रम के रूप में, किसी ना किसी तरह से वो खेल में जुड़े रहते हैं। वैसे ही बबीता, मैं मानता हूं कि वो BJP का सदस्यता लेने के बाद पार्टी के लिए काम करेगी, देश के लिए काम करेगी, लेकिन खेल जगत को आगे बढ़ाने के लिए खेल जगत में रहेगी। उसके लिए मैं खेल मंत्रालय की ओर से और मैं खेल भारत सरकार का खेल मंत्री होने के नाते मैं भरपूर उसको उपयोग करूंगा। बबीता का जो टैलेंट है उसको मैं खेल को प्रोत्साहन करने के लिए अपने जो भी हो सकते हैं मैं उसका इस्तेमाल करूंगा, ताकि जो आने वाला पीढ़ी है उससे फायदा हो सके और उनको फिर से भारतीय जनता पार्टी में, क्योंकि सदस्य हो गए हैं, हम लोग सब अभी एक पार्टी के सदस्य हो गए हैं, तो मैं BJP के एक कार्यकर्ता होने के नाते बबीता को मैं BJP में स्वागत करता हूं और मैं बहुत ही जो दिल की गहराइयों से मैं खुशी इजहार करना चाहता हूं कि ऐसे लोग BJP में आए हैं जो समाज के लिए कुछ बड़ा काम किया है और आज पार्टी के माध्यम से, भारतीय जनता पार्टी के माध्यम से समाज और देश के लिए सेवा करने के लिए हमारे साथ जुड़े हैं। और आज मुझे पार्टी हेडक्वार्टर से जो कहा गया कि आप, क्योंकि हमारा जुड़ा हुआ है और मैं खुद एक खिलाड़ी रहा हूं और मैं खैर india के लिए खेलने का मौका नहीं मिला, लेकिन मैं बहुत खेलता था, तो खेल से मेरा, हाँ मैं खेलते, अभी राजनीति खेलते हैं, तो इसलिए मुझे इस बहुत ही शुभ अवसर पर यहाँ भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय हेडक्वार्टर में, ऑफिस में मुझे पार्टी की ओर से निर्देशन दिया और मैं आकर के इसमें सम्मिलित होने का मौका मिला, बहुत अच्छा है। और आने वाले दिन में भारतीय जनता पार्टी के माध्यम से क्या क्या देश में हो रहा है आप लोगों को तो मालूम है। मैं एक चीज कहना चाहता हूं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने युवाओं के लिए, खेल जगत में, खेल के लिए जो कुछ किया है उसको लेकर के आगे जाने का मेरा जिम्मेदारी मुझे मिला है। तो इस नाते मैं आज के ओकेजन जो है, आज के जो समय है, मेरे लिए उपयोगी, बड़ी उपयुक्त समय है, इसलिए मैं आपके सामने में आया। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। और दोनों हमारे दोनों शख्सियत को आज साथ में एक प्लेटफॉर्म में मिलकर के मैं आपको फिर से मेरा खुशी इजहार करते हुए आप सबको, सब मीडिया बंधुओं को, यहाँ आप लोगों को मैं पहली बार यहाँ मिला हूँ, मैं तो यहाँ स्पोक्समैन नहीं हूँ, आते नहीं, आप सबको मिला, बहुत अच्छा लगा, धन्यवाद।
मेरा डॉक्टर अनिल जैन जी से आग्रह है कि इस अवसर पर अपने विचार रखें।
आज बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है भारतीय जनता पार्टी के लिए। वैसे तो भारतीय जनता पार्टी में जैसे अनिल जी ने बताया कि रोज बड़ी बड़ी ज्वाइनिंग बूथ से लेकर और राष्ट्रीय स्तर तक हो रही है, क्योंकि देश के सर्वोच्च नेता, दुनिया के सबसे लोकप्रिय राजनेता नरेंद्र भाई मोदी जी के नेतृत्व में जिस प्रकार देश की प्रगति हो रही है और उसको देखकर भारतीय जनता पार्टी में अपना योगदान देने वाले लोगों का तांता लगा है। इसके बावजूद आज एक युवा आइकॉन बबीता फोगाट और इस युवा को रचने, बनाने, सजाने और संवारने की जिनकी जिम्मेदारी, ऐसे श्री महावीर जी फोगाट जो उन दोनों लोग ज्वाइन कर रहे हैं, क्योंकि इनकी शख्सियत की जानकारी पिक्चर से तो मिली थी, लेकिन जिस प्रकार से मेडल पर मेडल मिलते गए और देश में तमाम तरह की पाबंदियों के बावजूद 6-6 बेटियों को आगे बढ़ाना, सजाना, संवारना और इंटरनेशनल लेवल पर ले जाना, ये बहुत बहुत बड़ा काम महावीर जी ने किया है। इसलिए महावीर जी को द्रोणाचार्य पुरस्कार भी मिला है और अर्जुन अवार्डी बबीता जी हमारे साथ में है। haryana के लिए, haryana की भारतीय जनता पार्टी के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है। haryana भारतीय जनता पार्टी की ओर से और केंद्रीय पार्टी की ओर से मैं आप दोनों का दिल की गहराइयों से स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं और मुझे पूरी उम्मीद है कि भारतीय जनता पार्टी इस माध्यम से आप देश की उत्तरोत्तर सेवा करती रहेंगी, haryana को भी नाम रोशन करेंगी और राजनीति में ही नहीं, राजनीति के साथ साथ खेल की दुनिया में और समाज जीवन में एक बड़ा आदर्श प्रस्तुत होगा। आप दोनों के आने से भारतीय जनता पार्टी उत्साहित है और आपका स्वागत करती है, अभिनंदन करती है। बहुत बहुत धन्यवाद।
बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ को वास्तविकता में चरितार्थ करने वाले महावीर फोगाट जी से मेरा आग्रह है कि अभी मीडिया को संबोधित करें।
आदर और सम्मान के योग्य भारतीय जनता पार्टी के मंत्रीगण, पदाधिकारी और मेरे सामने बैठे मीडिया वाले सबको मेरी तरफ से राम राम। हमें बहुत खुशी है क्योंकि जो हमारे जो मोदी साहब हैं मुख्य प्रधानमंत्री, उन्होंने जो पाकिस्तान जो पुलवामा गांव में जो घटना हुई थी उसके बाद में तुरंत बदला लिया। और जो अब जो 370 धारा 35A हटाना, ये मेरे को नहीं सारी दुनिया को प्रभावित किया। जो आज तक ये इतिहास रच दिया, सारी दुनिया में जो काम किया है कोई कर नहीं सकता था। हिंदुस्तान का कोई भी पार्टी ये 370 और 35A को हटाने वाले नहीं थी। मैं इससे प्रभावित होया। जो हमारे जो मुख्यमंत्री haryana के हैं, बड़े स्वभाव, बढ़िया स्वभाव के हैं, बढ़िया काम करते हैं, निष्पक्ष काम करते हैं। हमारे जो अध्यक्ष जी हैं हमारे BJP के, इनका बड़ा सरल स्वभाव है, बड़ा मेहनती हैं। तो उनकी बातों से प्रभावित होकर मैंने जो जेजे पार्टी को छोड़ करके मैंने अपना जो है सबसे बढ़िया बड़ा परिवार JJP को ज्वाइन किया। मैंने बड़ी इस चीज़ की बड़ी खुशी है, मैं एक बड़ा परिवार में आ गया। और जो पार्टी जो मेरे जो जिम्मेवारी लगाएगी, मैं विश्वास दिलाता हूँ पार्टी को, मैं दिन रात करूँगा पार्टी के लिए और तन मन धन से करूँगा। धन्यवाद।
बबीता फोगाट जी से मेरा आग्रह है कि मीडिया को संबोधित करें।
बहुत ही आदर और सम्मान के योग यहाँ पर विराजमान हमारे खेल मंत्री जी किरण रिजिजू, अनिल जैन जी और BJP पार्टी के अध्यक्ष सुभाष बराला जी, आप सभी का मैं धन्यवाद करना चाहूंगी कि आप लोगों ने जो सम्मान प्यार मुझे के साथ मुझे इस परिवार से जोड़ा है। और मैं बहुत कहूंगी कि मैं नरेंद्र मोदी सर की मैं बहुत बड़ी फैन हूं। आज से नहीं, मैं बहुत सालों पहले से, जब उन्होंने प्रधानमंत्री जब वो बने थे तब से मैं उनकी फैन हूं और उनके कार्यों से मैं प्रभावित थी। और क्योंकि गेम में मैं थी इसलिए मैं जुड़ नहीं पाई थी, लेकिन आज मुझे इस परिवार से, BJP परिवार से जुड़ के मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है। और खासकर जो 370A जो हमारे प्रधानमंत्री जी ने हटाई है, उससे तो मतलब एक फैन भी नहीं मैं कह सकती कि मैं कुछ अलग ही, मैं मन में एक अलग ही मुझे खुशी हो रही थी। मुझे लगता है पूरे भारत देश को इसके ऊपर खुशी होगी और हर कोई मुझे लगता है BJP परिवार से जुड़ना चाहेगा, क्योंकि इतिहास के अंदर जो इन्होंने एक पन्ना जो पलट के रख दिया हमारे प्रधानमंत्री जी ने, वो शायद स्वर्ण अक्षरों में लिखा जाएगा। तो मैं thank you कहना चाहूंगी पूरे BJP परिवार को और आप सब लोगों का भी कि आप लोग यहाँ पे आए और हमें यहाँ पे सम्मान दिया, प्यार दिया, उसके लिए मैं एक बार आप सब लोगों का तहे दिल से धन्यवाद करूंगी और thank you so much. जय हिंद, जय भारत।
मित्रों, अभी आदरणीय महावीर जी और बबीता जी माननीय नड्डा जी से मुलाकात करेंगे। थोड़ा व्यवस्थाएं रहें, इसके लिए हमने ANI, PTI और 3-4 जो लोगों को रेगुलर रहता है वो सब लोग जाके उस वक्त ले सकेंगे, जिससे सबको बाद में चित्र मिल जाए। तो अभी इसके एकदम बाद माननीय नड्डा जी से सब लोग मुलाकात करेंगे।
Thank you, thank you, thank you.
कहाँ है हमारा फोटोग्राफर? अजय है क्या?
गया नहीं, यहां होना था।
चलो आइए। आइए।